सो डियर स्टूडेंट्स, आज आपका लेक्चर सेवन आने वाला है क्लास नाइन्थ का Polynomials का। तो बेटा हमने एक्सरसाइज 2.5 में से दो तीन से तीन क्वेश्चन शायद हमने कर लिए थे। सो आज जो क्वेश्चन फोर है बेस्ड ऑन अलजेब्रिक आइडेंटिटीज, वो सारी अलजेब्रिक आइडेंटिटीज हमने पढ़ी है, है ना। और कल जो ऑफलाइन क्लासेस में हमने पूरा एक जो छः फॉर सिक्स डे जो हमने पढ़ा था उस सब का हमने रिवीजन कल किया था, और जितने भी आपके डाउट थे वो सब हमने सॉल्व किए, ठीक। तो वो ऑफलाइन क्लासेस में कल उतना हमने किया था। आज जो है एक्सरसाइज 2.5 क्वेश्चन नंबर 4 जो है, इसमें आपको ये करना है कि x plus two y plus four z whole square. हाँ बेटा, इसको आपने एक्सपेंड करना है। क्या करना है? एक्सपेंड करना है। तो इसको कैसे एक्सपेंड करना है? X plus y plus z का whole square, if you remember. तो ये जो क्वेश्चन है ना, the whole question, all the six parts, they are based on this formula, x plus y plus z whole square. अब बोलो बेटा किसके बराबर होता है? X plus y plus z का होल स्क्वायर, वो होता है बराबर x square plus y square plus z square. उसके बाद हाँ sir, plus two x y plus two y z plus two z x plus two z x. ये आपको दिख रहा है ना। सो ये आपकी आइडेंटिटी जो है x plus y plus z का whole square, that is equal to x square plus y square plus z square plus two x y plus two y z plus two z x. ये हमने यहां तक किया था। तो ये क्वेश्चन जो है पहला, बता बेटा, यहां एक्स एक्स ही है और यहां वाई क्या है, यहां वाई टू वाई है। तो मानो ये वन, ये एक quantity, this is another term and this is another term. So suppose this is x, this is y and this is z. So पहले क्या आएगा? पहले आएगा एक्स का स्क्वायर, तो ये आएगा, मैं इसकी बात कर रहा हूं, तो ये आएगा पहले एक्स का स्क्वायर, फिर क्या आता है वाई का स्क्वायर, दूसरी टर्म का स्क्वायर, तो ये आएगा टू वाई का होल स्क्वायर। अभी वाई आपका क्या है, टू वाई है, तो टू वाई का स्क्वायर आएगा। और जेड क्या है बेटा, जेड है फोर जेड, तो ये फोर जेड का स्क्वायर आएगा। हाँ सर, उसके बाद क्या आएगा, फिर आएगा टू प्लस आएगा टू एक्स, बताओ एक्स की जगह एक्स ही आएगा, और y की जगह क्या आएगा, y की जगह आएगा टू वाई। ये समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है? प्लस क्या आएगा फिर सर, फिर से टू आएगा, फिर y आएगा, y की जगह ये देखो टू वाई है, सो y की जगह टू वाई, और फिर आएगा z, z की जगह फोर जेड। अच्छा sir, one last term plus two times y आएगा, z आएगा, सॉरी z, z की जगह फोर जेड आएगा और x की जगह x ही आएगा। अब इसको सॉल्व करना थोड़ा सा, ये x square बनेगा, टू वाई का whole square four y square, four z का whole square sixteen z square, और ये देखो टू टू जार फोर एक्स वाई, टू टू जार फोर, फोर जार सिक्सटीन वाई जेड, फिर टू फोर जार एट एक्स जेड या जेड एक्स। तो ये आपका पहला पार्ट हो गया। इसके बाद जो आपका सेकंड पार्ट है, जो दूसरा पार्ट है, उसको देखो, वो भी आप आराम से कर सकते हो यहाँ पे। सो that mean जो आपका दूसरा पार्ट है उसको देखो कैसे करेंगे बेटा। ये देखो, ये मानो आपका एक्स है, अच्छा सर ये एक्स है तो वाई क्या है सर? ये तो वाई नहीं है, ये माइनस है ना, यहाँ इसको ऐसे लिखे प्लस और यहां माइनस लिखिए, ये देखो, अरे बेटा प्लस माइनस फिर से माइनस, अभी आपका एक्स क्या है, टू एक्स है, और ये आपका क्या है, ये देखो, ये देखो, ये टर्म, ये टर्म जो है माइनस वाई, ये वाई है, और ये पूरा जेड जो है ये जेड ही है। अब इसको कर सकते हो ना एक्स स्क्वायर, तो एक्स का स्क्वायर टू एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर, और वाई क्या है माइनस वाई का स्क्वायर प्लस जेड का स्क्वायर, और जेड क्या है जेड का square plus two x, x की जगह two x plus two x और वाई, मैं इस फार्मूला का यूज कर रहा हूं, और वाई की जगह माइनस वाई, फिर प्लस टू वाई जेड, और टू अपनी जगह वाई क्या है, वाई है माइनस वाई, और जेड है z, so this is z, plus आएगा टू जेड एक्स, तो टू जेड एक्स बेटा एक्स की जगह क्या है, एक्स की जगह है टू एक्स। अरे ये क्वेश्चन आसान है ना, आप सबको आ रहे हैं, बस एक्सरसाइज अपनी जो है कंप्लीट करनी है। तो ये आएगा फोर एक्स स्क्वायर, ये क्या आएगा सर वाई स्क्वायर आएगा, ये आएगा जेड स्क्वायर, ये टू टू जार फोर, ये माइनस, तो ये यहां पे आएगा माइनस फोर एक्स वाई, और यहां पे क्या आएगा माइनस टू वाई जेड, आएगा नहीं आएगा। यहां पे क्या आएगा ये टू टू जार, अरे जब आप ऐसे इक्वल टू लिखोगे, मैं फिर बोल रहा हूं ऐसे, ये टर्म क्या आएगी, फिर आएगा ये टू टू जार, ये आएगा फोर एक्स जेड या फोर जेड एक्स, जो आपकी मर्जी। तो कर पाओगे ना, ये दूसरा पार्ट था, ये भी हो गया। अब तीसरा पार्ट देखते हैं इसका क्या है। ये the third part will do on the similar lines. तो ये क्या है बेटा, ये है आपका एक्स, ये क्या है, ये है वाई, है ना। तो ये आपका एक्स है ना, ये वो वाला एक्स नहीं है, ये माइनस टू एक्स है, ठीक। और ये वाला जेड, ये क्या है, जेड क्या है, सो बोलो बेटा एक्स क्या है माइनस टू एक्स, वाई क्या है थ्री वाई, और जेड क्या है टू जेड। अब कोई बोलेगा सर क्या हमें पागल बना रहे हैं, वाई की जगह वाई बोल, थ्री वाई बोल रहे हैं, वाई के बराबर। अरे आइडेंटिटी का मैं यूज कर रहा हूं, किसका यूज कर रहा हूं, आइडेंटिटी का यूज। तो ये जो भी क्वांटिटी होगी ना पहली, उसको एक्स मानना है। अब ये माइनस टू एक्स है तो इसको एक्स मानना है, अब ये थ्री वाई है तो वाई मानना है, अब ये टू जेड है तो जेड मानना है। अब आप बोलेंगे सर हमें खामखा परेशान कर रहे हो, परेशान क्यों कर रहा? फर्स्ट क्वांटिटी फर्स्ट टर्म इसको एक्स मानना है, सेकंड क्वांटिटी इसको वाई, बीच में प्लस। अगर यहाँ पे माइनस होता मैं माइनस अंदर ले जाता, बाहर प्लस रखता, और इसके बाद ये जेड, यहां तक आया समझ। तो ये आपका एक्स, ये वाई, ये जेड। अब इसके बाद क्या होगा, ये पहले एक्स का स्क्वायर आएगा, एक्स का स्क्वायर मतलब टू एक्स का स्क्वायर आएगा, फिर वाई का स्क्वायर आएगा, वाई का स्क्वायर मतलब थ्री वाई का होल स्क्वायर। कुछ लोग ऐसे लिखते हैं थ्री वाई स्क्वायर, गलत है, खाली ये y का स्क्वायर नहीं है, ये थ्री का भी स्क्वायर है, ये जो पूरी टर्म है ना इसका स्क्वायर है ये। अब लिखते हो फिर थ्री वाई स्क्वायर, वो गलत बात है। और कुछ लोग तो है ना हाइट है फिर भाई ये लिखते हैं नाइन वाई स्क्वायर यहाँ पे, वो गलत है। कहाँ, ये तो थ्री का स्क्वायर नहीं है। अगर थ्री का भी रखना है तो ऐसे रखो, होल स्क्वायर रखो। बात आई समझ? वेरी गुड। तो ये बात याद रखना। तो that means plus three y square plus z क्या है आपका, सो जेड है टू जेड, तो ये आएगा प्लस टू जेड का स्क्वायर, ये है टू, टू जेड का स्क्वायर। अच्छा सर फिर आएगा टू एक्स वाई, एक्स की जगह क्या आएगा, एक्स की जगह आएगा माइनस टू एक्स, और वाई की जगह क्या आएगा, वाई की जगह आएगा थ्री वाई। बोलो बेटा समझ आ रहा है ना, बहुत आसान क्वेश्चन है। Plus two Y Z, Y की जगह थ्री वाई है और जेड की जगह क्या है, जेड की जगह है two z, plus two z x और जेड की जगह है two z, this is two z, और इंटू है एक्स, एक्स की जगह है माइनस टू एक्स। बोले बेटा यहां तक समझ आया? अब इसके बाद इसको मल्टीपल कर ही सकते हो। ये कितना आएगा, माइनस फोर एक्स स्क्वायर नहीं आएगा, ये माइनस फोर एक्स स्क्वायर नहीं आएगा, ये फोर एक्स स्क्वायर आएगा। और ये कितना आएगा, नाइन वाई स्क्वायर प्लस आएगा नाइन वाई स्क्वायर, और ये कितना आएगा, फोर जेड स्क्वायर आएगा। आएगा नहीं आएगा, ये ना नीचे आप लिखोगे। ये कितना बनेगा, टू टू जार फोर, फोर थ्री जार ट्वेल्व, माइनस ट्वेल्व एक्स वाई बनेगा, ये माइनस ट्वेल्व एक्स वाई बनेगा। ये कितना बनेगा, टू थ्री जार सिक्स, सिक्स टू जार ट्वेल्व वाई जेड बनेगा, और ये बनेगा माइनस, देखो कितना बनेगा माइनस, माइनस बनेगा टू टू जार फोर, फोर टू जार एट, माइनस एट जेड एक्स। तो हो गया ये वाला पार्ट। तो ये था तीसरा part. Now let us move to part four, इसको करते हैं। अच्छा हाँ सर पार्ट फोर है ना, हम खुद करेंगे। ये जो पार्ट फोर है इसको करना थोड़ा सा मैं आपको हिंट देता हूं, इसको ऐसे लिख सकते हो आप, three a plus minus seven b plus minus c का होल स्क्वायर। तो इसको जो है इसको आप खुद करना, ये आपके लिए होम असाइनमेंट है, सही। अब ये भी तो आएगा सर, ज्यादा मसला नहीं है, हमें आएगा, हम इतने तेज हो चुके हैं, आपने हमें तेज बनाया। प्लस फाइव वाई, इसको ऐसे मानो, इसको ऐसे ना मानो, फिर प्लस फाइव वाई को ऐसे मानो, फिर माइनस थ्री जेड को ऐसे मानो, फिर होल स्क्वायर। अब ये एक क्वांटिटी, ये दूसरी क्वांटिटी, ये तीसरी, फिर तो आपके पास ये तो आ जाएगा आपको। अच्छा सर ये थोड़ा सा मेरे लिए ना मसला है सर, मैं इसको नहीं कर पाता, मैं, मेरे लिए ये मसला है, तो देखते हैं इसको कैसे करते हैं। ये तो आस, ये तो आसान है, मुश्किल नहीं है, अब देखना है कैसे करना है। देखो बेटा, तो इसको मैं अलग कर रहा हूं, यहां पे लिख रहा हूं। तो देखो ये है, इसको मानो ना एक क्वांटिटी, अरे क्या कर रहे हो। अच्छा सर फिर माइनस है ना, माइनस को क्या करना है, इसको अंदर ले जाना है। अच्छा सर तो बाहर प्लस रहेगा और ये जो इसके साथ है ये ऐसे माइनस रहेगा। बोलो बेटा समझ आ रहा है? तो ये हाँ सर ये वन बाई टू ना आप थोड़ा सा इधर लिखो, ये वन बाई टू बी है और ये इसके अंदर माइनस रहेगा।
अच्छा तो माइनस जो है ये प्लस माइनस माइनस बनेगा, क्लियर। अच्छा सर फिर ये है, इसको अलग कर दो, तो ये एक क्वांटिटी, ये दूसरी क्वांटिटी और ये तीसरी क्वांटिटी। अच्छा ये x, ये y और ये z और बीच में प्लस प्लस। अच्छा सर फिर तो आसान है, पहले x का स्क्वायर आएगा, मतलब वन बाई फोर ए का स्क्वायर आएगा, वन बाई फोर ए का स्क्वायर आएगा, प्लस फिर आएगा y का स्क्वायर, सर y है minus one by two b, y है minus one by two b का स्क्वायर, प्लस क्या आएगा, प्लस आएगा z का स्क्वायर, z का स्क्वायर वन का स्क्वायर, प्लस आएगा टू ए बी या टू एक्स वाई, एक्स क्या है वन बाई फोर ए और इंटू वाई क्या है minus one by two b, clear. Plus आएगा टू वाई जेड, वाई की जगह minus one by two b, minus one by two b और जेड की जगह one, clear, plus two z x, z की जगह वन और एक्स की जगह वन बाई फोर ए। बोले बेटा समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है? अब इसके बाद थोड़ा सा सिंप्लीफाई करो। अब मसला यहाँ पे कितना बनेगा, ये दोनों का स्क्वायर है, वन बाई फोर का भी स्क्वायर, ए का भी स्क्वायर। अब पहले मैं इसको समझाता हूं कैसे आएगा। ये वन बाई फोर का भी स्क्वायर और ए का भी स्क्वायर। अच्छा सर वन बाई फोर का स्क्वायर अलग अलग हो जाएगा, वन का स्क्वायर अलग होगा, फोर का स्क्वायर अलग होगा। अच्छा सर मतलब ये ऐसे आएगा, वन का स्क्वायर अलग, फोर का स्क्वायर अलग और ए स्क्वायर तो है ही यहाँ, तो वन का स्क्वायर वन आएगा, फोर का स्क्वायर आएगा सिक्सटीन, तो ये one by sixteen A square आएगा। तो इतना पूरा जो है ये आएगा one by sixteen A square. कितना आएगा बेटा, ये आएगा one by sixteen A square. अच्छा सर इसके बाद देखो बेटा, इसके बाद क्या आएगा, इसके बाद इसको देखते हैं, ये है ना one by minus one by, so minus one by two b का स्क्वायर, तो ये इसका स्क्वायर है, इसका स्क्वायर है, माइनस वन बाई टू का भी स्क्वायर और बी का भी square, minus one by two का स्क्वायर कितना आएगा, माइनस वन बाई टू का स्क्वायर, अरे माइनस वन का स्क्वायर और टू का स्क्वायर अलग अलग आएगा, माइनस वन का स्क्वायर वन आएगा, डिवाइड बाई टू का स्क्वायर फोर आएगा, और फिर बी का है तो one by four b square आएगा। बोलो समझ आया कि नहीं आया? अब आप कैलकुलेशन गलत कर सकते थे, बाकी तो रूल रूल ही है। तो ये आएगा यहाँ पे प्लस आएगा one by four b square. Clear so far? अच्छा सर हाँ ये तो समझ आ रहा है। उसके बाद क्या आएगा, प्लस आएगा वन, क्लियर। ये हो गए ये तीन टर्म्स। उसके बाद यहां देखो क्या आएगा, बोलो कितना आएगा, ये टू और एक टू कैंसिल, ये बचा ऊपर माइनस ए बी, मल्टीपल होगा ए का माइनस बी के साथ, तो minus a b divide by four आएगा, तो minus a b divide by four या minus one by four a b, वो भी सही है। यहां कितना आएगा, टू और टू कैंसिल, माइनस बी बचा, तो ये आएगा माइनस बी फिर, और यहां कितना बचा, टू वन जार टू टू जार फोर, और ये बचा वन बाई टू ए।
One by two a, बस ये आपकी आइडेंटिटी हो गई। तो ये छह के छह पार्ट्स मैंने आपको दिखाए क्वेश्चन फोर के। इनको बेटा अच्छे से करना, गौर से करना, और ऐसा करना कि जब आप नोटबुक पे ये उतार रहे हो, आप ना ये मत देखो कि सर ने कैसे दिखाया, आप एक बार खुद ट्राई करो। अगर आपको आते हैं तो अच्छी बात है, आपने अच्छे से समझा। अगर नहीं आते फिर से एक बार देखो, ट्राई करो फिर से एक बार, फिर वापस आ जाओ अपनी नोटबुक पे, ताकि आप इनको खुद से उतारो without looking at your rough. कि जहां पे आपने इसको प्रैक्टिस किया था बिना देखे आप जब करोगे तब समझो कि आपको मैथमेटिक्स में है ना, आपका मैथमेटिक्स अच्छा बन रहा है। अगर आपको बार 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 हर एक ये एक जैसे सारे हैं, अब बस वैल्यूज बदल रही है, साइंस बदल रही है, बाकी तो सब एक ही जैसा है। अगर आपको बार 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 सर का देखना पड़े ना तो फिर आप रट्टा मार रहे हो। अब आप डिसाइड कर लो आप क्या कर रहे हो, आपको समझ आ रहा है कि आप रट्टा मार रहे हो, लेकिन बीच में मैंने आपको इसका बोला, इसका मुझे आंसर चाहिए कमेंट्स में भी, और आप ऐसे मैसेज करके भी मुझे भेजो इसके आंसर्स, ठीक। तो चलिए बेटा ये था क्वेश्चन नंबर फोर। अब हम क्वेश्चन फाइव पे जाते हैं। अब ये जो क्वेश्चन नंबर फाइव है फैक्टराइज करना है आपको, ये अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको अच्छे से ध्यान रखो, ठीक। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो four x square plus nine y square plus sixteen z square plus twelve x y minus twenty four y z minus sixteen z square x z. हाँ बेटा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छे से ध्यान दो, ध्यान नहीं दिया तो कभी नहीं होगा आपसे। तो क्या होगा सर, फिर से यही आइडेंटिटी फिर से यूज होगी, x plus y plus z का होल स्क्वायर। देखो बेटा क्यों, उसमें पहले एक्स स्क्वायर होता है, वाई स्क्वायर होता है, जेड स्क्वायर होता है। ये देखो ना, एक का ये स्क्वायर है, वाई स्क्वायर है, जेड स्क्वायर है, तो मतलब बैक टू बैक आपको सोचना है। बताओ ये किसका स्क्वायर है? हाँ सर ये, ये मैं इसकी बात कर रहा हूं, इसकी बात। हाँ सर ये तो टू एक्स का स्क्वायर है। अच्छा फिर जो एक्स आपका है ना वो टू एक्स बनेगा। अरे समझो ना, ये पहली टर्म है फोर एक्स स्क्वायर, किसका स्क्वायर है? टू एक्स का स्क्वायर। ये किसका स्क्वायर? सर ये तो नाइन थ्री वाई का स्क्वायर है सर, ये ऐसे थ्री वाई का स्क्वायर। अच्छा ये किसका स्क्वायर? सर ये तो फोर जेड का स्क्वायर है सर, ये तो फिर हो गया। नहीं अभी नहीं हुआ, साइनस का देखो यहां पे माइनस भी आ रहा है, तो मतलब एक्स या वाई या जेड तीनों में एक माइनस होगा, तीनों में एक माइनस होगा। अब मसला है सर अगर एक्स माइनस हुआ तो यहां पे क्या आता, क्या था माइनस एक्स वाई। अच्छा सर अगर वाई भी माइनस होता तो ये भी माइनस आता, तो ये बनता, मतलब एक्स और वाई माइनस हो सकता है, एक्स और वाई माइनस हो सकता है दोनों। अच्छा सर और एक चीज, अगर एक्स भी माइनस वाई भी माइनस, तो यहां तो वाई माइनस है तो फिर जेड को पॉजिटिव होना पड़ेगा। अच्छा सर ठीक, और यहां पे देखो माइनस है sixteen x z minus sixteen x जेड, अच्छा x, x minus z plus. तो आप ऐसा सोचो, देखो एक से होना चाहिए, ये जब इसका स्क्वायर करोगे तो ये आएगा, इसका स्क्वायर करोगे तो वापस ये आएगा, इसका स्क्वायर करोगे तो वापस ये आएगा। तो मतलब आपको x मिल गया, ये अगर x है, अगर ये y है और अगर ये z है, तो ये आपका x स्क्वायर, x क्या है आपका 2x, ये y क्या है 3y, z क्या है 4z। तो फिर बाद में जो आता है ना x square plus y square plus z square, फिर आता है 2xy, वो देखते हैं 2, वो आपका x क्या है 2x और y क्या है, y है 3y। तो ये क्या, क्या बनेगा टू टू जार फोर, फोर थ्री जार ट्वेल्व। हाँ सर ट्वेल्व एक्स वाई आ गया। आप समझ रहे हो ना, नहीं समझे? अच्छे से समझो। ये किसका स्क्वायर इसका, ये किसका स्क्वायर थ्री वाई का, ये किसका स्क्वायर इसका। तो इसको एक्स मानो, इसको वाई मानो, इसको जेड मानो। फिर बाद में टर्म आएगी टू एक्स वाई, मैंने टू एक्स वाई निकाला, वो वापस आ गया ट्वेल्व एक्स वाई। उसके बाद क्या टर्म आती, उसके बाद आती टू वाई जेड। देखो टू वाई, वाई क्या है थ्री वाई और जेड क्या है, जेड है फोर जेड। अब टू थ्री जेड सिक्स फोर जेड twenty four, twenty four Y Z आएगा प्लस आएगा, लेकिन ट्वेंटी फोर वाई जेड यहाँ पे माइनस है। तो यहां तक तो ठीक था, जब हमने प्लस लिए तो इसको माइनस होना पड़ेगा, ये वाले टर्म को एक को माइनस ले लो, मतलब इसको माइनस होना पड़ेगा माइनस फोर जेड। फिर भी माइनस फोर जेड का स्क्वायर आएगा, फिर से सिक्सटीन जेड स्क्वायर। आप बोलोगे सर आपने क्यों माइनस लिया, हमें समझ ही नहीं आया। क्योंकि बेटा यहां देखो, यहां minus twenty four Y Z है ना, इसलिए मुझे या तो वाई को माइनस लेना था या जेड को। जब मैंने वाई एक्स और वाई पॉजिटिव रखे तो मेरी तो टर्म बन रही थी, लेकिन यहां वाई के साथ जेड जुड़ा, वाई तो खुद पॉजिटिव है तो जेड वाली टर्म को नेगेटिव होना चाहिए, तो जेड वाली टर्म माइनस फोर जेड बनेगी, तो यहां पे भी माइनस फोर जेड आएगा। अब उसके बाद क्या आना चाहिए, ये मानो two x y two Y Z, फिर आना चाहिए टू जेड एक्स। अब आपका जेड है minus four Z, minus four Z और एक्स है टू एक्स। अब देखो टू फोर जार एट, एट टू जार सिक्सटीन, माइनस है ना यहाँ पे, तो माइनस सिक्सटीन जेड एक्स या माइनस सिक्सटीन एक्स जेड, तो मतलब ये तो सही है। आप समझे? तो मतलब इसको ये मैं पार्ट वन का सोल्यूशन लिख रहा हूं यहां पे, ये इसका सोल्यूशन। तो आप पहले ये लिखो, फिर लिखो this is equal to, this is equal to इसके बराबर, फिर ये ऐसे प्लस लिखना, ऐसे प्लस लिखना, ऐसे प्लस लिखना। समझ आया नहीं आया? तो ये है x square plus y square plus z square plus two x y, x है ना टू एक्स और वाई है थ्री वाई, तो ये आएगा x square plus y square plus z square plus two x y plus two y z, y देखो और जेड देखो तो two y z plus two z x, z आपका माइनस फोर जेड और एक्स टू एक्स। तो यहां तक समझ आया नहीं आया? हाँ सर, जब आप इसको लिखोगे ना एक ही लाइन में दिस इज इक्वल टू ऐसे, तो अगर आप इसको ऐसे लिखोगे टू एक्स वाई टू एक्स वाई, फिर क्या लिखोगे? Plus two Y Z, Z में आएगा फोर जेड, ये दिख रहा है ना सबको, प्लस आएगा, क्या आएगा? प्लस आएगा टू जेड, जेड है माइनस फोर जेड और एक्स, एक्स है three x, two x, two x है, यही मैं बोल रहा हूं आपको, ये सबको दिख रहा है ना। तो that means इसके बाद जो है, इसके बाद इसको लिखेंगे किसके बराबर आएगा। अब आप सोचो सर हाँ ये तो फार्मूला बन गई, कौन सी formula? X square plus Y square plus Z square plus two x Y plus two Y Z plus two Z x. अच्छा सर ये तो वो वाली फार्मूला है, एक्स प्लस एक्स, हाँ एक्स, एक्स क्या है? Two x plus Y, Y क्या है? ये देखो वाई है ये three Y plus Z, Z क्या है? ये प्लस जेड, जेड की जगह माइनस फोर जेड आएगा और ऐसे आएगा, इसका स्क्वायर आएगा। बोलो बेटा समझ आया नहीं आया? तो that mean sir ये टू एक्स आया प्लस आया थ्री वाई और plus minus minus four Z का स्क्वायर आया, माइनस फोर जेड का स्क्वायर। अब ये कितनी कॉपीज, दो कॉपीज, तो इसको फैक्टराइज कर सकते हो, ब्रेक कर सकते हो, तो ये ऐसे आएगा टू एक्स है ना plus three Y minus four Z, अच्छे से बात को समझो, और फिर आएगा फिर से two x plus three Y minus four Z. बोलो बेटा समझ आया कि नहीं आया? हाँ सर समझ आया, फिर से एक बार समझाओ ताकि अच्छे से समझे। देखो बेटा ये था फोर एक्स स्क्वायर, ये जब मैंने देखा ना स्क्वायर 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 वाले टर्म्स, तो मुझे लगा कि x plus Y plus Z के टर्म्स में इसको in terms of that identity हम इसको एक्सप्रेस करें। तो मुझे देखना था किसका स्क्वायर है, तो टू एक्स का स्क्वायर, किसका स्क्वायर तो थ्री वाई का स्क्वायर, और ये किसका स्क्वायर फोर जेड का स्क्वायर। लेकिन बीच में यहाँ माइनस भी था, तो यहाँ तो एक्स को माइनस आना था, यहाँ तो वाई वाली टर्म को माइनस आना था, या जेड वाली टर्म को। तो हमने जब देखा तो जेड वाली टर्म माइनस आ गई, तो एक्स की जगह टू एक्स रहा, वाई की जगह थ्री वाई रहा और जेड की जगह माइनस फोर जेड रहा। अब जब जब आपको जेड लिखना होगा वहां माइनस फोर जेड लिखोगे, जैसे यहाँ टू एक्स वाई, फिर था टू वाई जेड, तो जेड की जगह माइनस फोर जेड, फिर लिखना था प्लस टू जेड एक्स, तो जेड की जगह माइनस फोर जेड, फिर एक्स। तो जब आपने देखा तो ये ऐसे हो गया। तो ये आपका क्वेश्चन था, इसका पार्ट वन था। इसका दूसरा पार्ट है, इसको मैं थोड़ा समझाऊंगा, इसके बाद जो है आपको मैं और एक, एक होम असाइनमेंट देता हूँ। ये तो एक्सरसाइज हो गई है, बस मैं आपको इसलिए करा रहा हूं ताकि आपको चीजें आसान दिखे और रिवाइज हो आपको चीजें, है ना। आइडेंटिटीज पे कमांड आ जाए कि कहाँ कैसे यूज करनी है, किसको कैसे कन्वर्ट करना है ना, तो ये सबसे बड़ी चीज रहती है। इसीलिए एक्सरसाइजेस पे थोड़ा सा फोकस करते हैं ताकि वो जो आपने आइडेंटिटीज सीखे थे अच्छे से आप उनको कर पाओ। अब देखो ये है ना टू एक्स स्क्वायर, अच्छा सर ये भी x square Y square Z square है सर, मतलब फिर से यही काम होगा। हाँ यही काम फिर से होगा, लेकिन अब मसला है कि सर मुझे तो नहीं पता टू एक्स टू किसका स्क्वायर, सोचो ये किसका स्क्वायर है, रूट टू का स्क्वायर है कि नहीं? अरे इधर सोचो ना, अगर मैं रूट टू का स्क्वायर करता हूं, स्क्वायर और रूट कैंसिल हो जाएंगे, टू आ जाएगा। बोलो तो ये टू किसका स्क्वायर, रूट टू का, थ्री किसका स्क्वायर, रूट थ्री का, फोर रूट फोर का।
तो आप समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे? रूट फोर मतलब टू का, आप समझे कि नहीं समझे? तो that means ये बोलो टू किसका स्क्वायर, रूट टू का, थ्री किसका, रूट थ्री का। अब ये टू एक्स स्क्वायर है तो ये किसका स्क्वायर बनेगा बोलो? एक ये रूट टू है और एक ये एक्स ऐसे रखेंगे बाहर, रूट के बाहर, और फिर बाहर स्क्वायर रखते हैं। मतलब ये जो ये है ना टू एक्स का स्क्वायर, तो मैं लिख सकता हूं टू एक्स स्क्वायर को ऐसे रूट टू और एक्स और बाहर स्क्वायर। सोचो बेटा ऐसे लिख सकते हैं? हाँ सर लिख सकते हो। कैसे? अलग अलग कर दो ना स्क्वायर, तो रूट टू का स्क्वायर, स्क्वायर और रूट कैंसिल तो टू आएगा, और एक्स का स्क्वायर एक्स स्क्वायर। हाँ सर अब तो बहुत आसान है सर, अब हम कर लेंगे इसके बाद। कर लोगे बेटा? नहीं अभी भी आपको क्या लगता है, है ना आसान लगता है ना? अच्छी बात है अगर आपको आसान लगता है, लेकिन फिर भी मुझे लगता है दिखाना चाहिए आप सबको। अब ये रूट टू एक्स स्क्वायर आएगा, रूट टू एक्स का स्क्वायर आएगा। अच्छा सर उसके बाद तो मिल गया आपको एक्स स्क्वायर। एक्स क्या है अब? अब ये है एक्स, अच्छे से समझो। तो your x is root two x, तो क्या है आपका x? Root two x, square root of two x. उसके बाद वाई, तो वाई तो वाई स्क्वायर ही आएगा। अच्छा सर मतलब वाई वाई ही है, y two y three y कुछ नहीं। अब ये जेड निकालना है, बोलो जेड कैसे निकालोगे? एक काम करते हैं, यहां पे देखो, यहां पे निकाल सकते हो। अच्छा सर यहां पे कर सकते हैं, यहां पे, हाँ ये y की वैल्यू, हाँ z निकाल सकते हो आप, या आप z की वैल्यू हाँ यहां पे निकाल सकते हो, ये z की वैल्यू देखो कैसे, ये देखो ये है, ये है ना x square y square z square plus two x y plus two y z, पहले टू बाहर कर दो, अब y है आपका y, और फिर z है ना, आप देखो टू वाई बाहर हो गया, टू वाई बाहर हो गया, बचा क्या, यहां फोर था तो बचा टू रूट टू जेड। और कहीं आव समझ, वन पोज आया समझ। सवाल जो वार समझ कत, यहां पे रूट टू एक्स का स्क्वायर है सर, मतलब x square y square z square, फिर आएगा टू एक्स वाई सर, हाँ टू एक्स वाई, ये टू को आप छुपा वैसे टू एक्स वाई। अब मसला है ना कि सर ये टू टू को बाहर कर दो, एक्स क्या है, एक्स हमने रूट टू एक्स माना और वाई वाई है, अब इसमें भी एक्स वाई या जेड माइनस होगा। अब आप देखो यहां एक्स और वाई, यहां एक्स और वाई तो ये माइनस है, यहां भी एक्स और जेड ये माइनस, तो एक्स को माइनस ले लो, ये वाई और जेड पॉजिटिव दे रहे हैं ना आपको, तो यहां भी एक्स है यहां भी एक्स है, ये एक्स की वजह से नेगेटिव बना, ये भी एक्स की वजह से नेगेटिव बना, तो ये एक्स जो है ना आपको नेगेटिव लेना पड़ेगा। थोड़ा सा आपके लिए मुश्किल रह सकता है, इसमें डाउट रह सकता है, वो जो ऑफलाइन क्लासेस होगी हमारी उसमें डाउट दूर करेगी, ठीक, और चीजें अच्छे से समझेगी, इसीलिए तो डाउट सेशन रखा है ना।
आपकी क्लास रखिए ऑफलाइन क्लास संडे को। तो ये है, ऐसे आएगा माइनस रूट टू एक्स का स्क्वायर प्लस आएगा वाई स्क्वायर। और मैंने आपको बोला इससे आपको जेड मिलेगा, देखो ये बनता two Y Z, two Y Z, तो वाई तो वाई ही है, वाई तो वाई ही है, और जेड देखो वाई छोड़ो फिर बचा ये फोर रूट टू जेड, क्या बचा फोर रूट टू जेड। इसमें भी ये टू बाहर करना है क्योंकि टू वाई जेड, जब टू बाहर करोगे यहां टू ही बचेगा, तो ऐसे ये, ये आपका जेड, तो जेड आपको ये आया। अगर नहीं आया आपको समझ, मेहरबानी करके कमेंट्स में बोलिएगा सर हमें नहीं आया समझ, जितना मैं समझा सकता था उतना मैंने समझाया। आप एक बार फिर से ट्राई कर लेना, इसीलिए मैं, मैंने ये वाला पार्ट आपको दिखाया। तो ये जो है ये बनेगा ऐसे टू रूट टू जेड का square, two root two Z का स्क्वायर। अब आप बोलोगे सर इसका मतलब, अरे ये इसका स्क्वायर, इसका स्क्वायर, इसका स्क्वायर, टू का स्क्वायर फोर आएगा, रूट टू का स्क्वायर, स्क्वायर और रूट कैंसिल टू आएगा, और जेड का स्क्वायर ऐसे Z square, four to Z eight Z square आया ना, एट जेड स्क्वायर वापस। समझ आया कि नहीं आया? हाँ, आज मैं बीमार भी था लेकिन तब भी मैंने सोचा कि आप तक वीडियोस पहुंचाते हैं। तो ये था माइनस रूट टू एक्स का square plus Y square plus Z square, और जेड आपका क्या है, जेड बना two root Z whole square. इस पार्ट को अच्छे से समझो, अच्छे से समझो। ये किसका स्क्वायर, टू किसका स्क्वायर, रूट टू का। सर माइनस क्यों लाया? अरे बीच में मुझे लगा यहां माइनस है, यहां माइनस है, किसकी वजह? ये वाई और जेड तो पॉजिटिव दे रहे हैं, मतलब एक्स की वजह से होगा ये माइनस, इसलिए एक्स वाली टर्म को माइनस रखा। उसके बाद क्या दिया, एक्स स्क्वायर आया, वाई स्क्वायर आया, जेड स्क्वायर आया। सर फिर आता है प्लस टू, प्लस आएगा टू एक्स, एक्स की जगह minus root two X Y आएगा। हाँ सर प्लस आएगा टू एक्स वाई, एक्स है ना आपका minus root two X, Y है वाई ही, जेड है ये। अब देखो ये, ये बनेगा माइनस, देखो plus minus minus two root two और एक्स वाई, ये है ना minus two root two X Y, clear. अब उसके बाद क्या आएगा, उसके बाद सर प्लस आएगा, क्या आएगा plus two Y Z, Y क्या है, वाई है वाई, और जेड क्या है, जेड है टू रूट टू जेड। अब देखो मल्टीपल करो ना, two two jar four, four root two Y Z, four root two Y Z, four square root two Y Z, clear. उसके बाद क्या आएगा प्लस टू जेड, जेड में है two root two, two root two Z और एक्स, एक्स में है क्या है minus root two, minus root two X, minus root two X, clear. अब देखो यहां पे ये बनेगा टू टू जार फोर बनेगा, और root two into root two, root two square square और रूट कैंसल, ये बनेगा टू, बनेगा टू, और यहाँ पे माइनस है ये बाहर आएगा, और ये है एक्स जेड, एक्स जेड, और ये बनेगा माइनस एट एक्स जेड। देखो माइनस एट एक्स जेड आ गया, हाँ सर आ गया। अब ये किसके बराबर आएगा सर, ये आएगा X square plus Y square plus Z square है, तो ये बनेगा एक्स Plus y plus z का होल स्क्वायर, प्लस जेड का होल स्क्वायर। अब इसको ब्रेक कर दो दो में, तो ये आएगा ऐसे minus root two x plus y plus two root two z का होल स्क्वायर, सॉरी फिर से यही लिखना है, minus root two x plus y plus two root two z हो गया। So this completes your part two of this question. तो मुझे उम्मीद है आप सबने अच्छे से किया होगा और ये आपको समझ भी आया होगा। अगर नहीं आया समझ तो मुझे बताओ, सर हमें समझ नहीं आया, हम कमजोर है। और मैंने आपको बोला है Nadeem Sir किन के साथ है, कमजोरों के साथ है। अगर आपको लगता है कि हमें समझ नहीं, अब पता है आप क्या करोगे, आप बोलोगे नहीं सर क्यों नहीं बोलोगे, क्योंकि आप फिर बोलोगे सर आप कमजोर हो। अरे कुछ नहीं होगा, आप बोलो, है ना। आप शर्माते हो ना, अगर मैं सर से पूछूँगा या सर से पूछूँगी तो सर बोलेगा ये कमजोर है। ऐसी बात नहीं है, सब एक जैसे होते हैं, कमजोर ही पहले होते हैं सारे के सारे, फिर जाके वो आगे बढ़ते हैं। लेकिन मैंने आपको ये जो क्वेश्चन फाइव के दोनों पार्ट सिखाए, ये आप एक बार कर लेना अलग से, मतलब पहले इससे समझो, सीखो। अगर आपको लगा कि मुझे समझ आया, फिर एक काम करो ना, अलग से प्रैक्टिस कर दो, फिर नोटबुक पे खुद से उतारो, समझ आया कि नहीं आया। उसके बाद इस अगर फिर से गलत हो रहा है मुझे बोलो, मैसेज करके मुझे बोलो, कमेंट्स में बोलो, सर एक बार फिर से समझाओ ये वाला स्टेप कैसे आएगा, आपको समझ आया कि नहीं आया। तो आज के लेक्चर में हम इतना करते हैं, और आगे जो आने वाले समर वेकेशन है सब ये याद रखो कि आपके लिए एक खुशखबरी है, वो समर वेकेशन के दस या पंद्रह जितने भी दिन हमें मिलेंगे हम उनका अच्छे से यूज करेंगे। हम हर रोज एक एक दो दो घंटे आपको फिजिक्स मैथ में देंगे ताकि आपका जो फिजिक्स और मैथमेटिक्स स्ट्रांग हो, और बीच में आपके टेस्ट्स भी करेंगे कि आपकी लेवल भी देखेंगे। तो समर वेकेशन में आप सब तैयार रहो, हम समर वेकेशन में पूरा मिलेंगे और इस संडे तो हम मिल ही रहे हैं, और तब तक ये क्वेश्चन प्रैक्टिस करते जाओ। अब जो बेटा कल क्वेश्चन आएगा ना, देखना वो सब, सब के, अब कोई क्वेश्चन आता है ना थोड़ा सा, इसलिए मैंने इस, इन दोनों पार्ट्स को दिखाया, अदरवाइज मैं बोलता है होम असाइनमेंट है। आज मुझे पता है आप करोगे, लेकिन कुछ बच्चे थोड़े कमजोर रहे होते हैं, इसलिए मैंने इसको यहीं पे दिखाया। तो मतलब ये है कि आने वाले क्वेश्चन आपके लिए बहुत आसान है, एक बार देख लेना बेटा, आप देख लेना, वो तो पूरा हमने उसकी एक्सरसाइज की जान तो निकल चुकी है पहले ही। अब एक आध क्वेश्चन होता है कहीं पे जिसको मुझे एक्सप्लेनेशन देनी पड़ती है। तो आज के लेक्चर में इतना ही करते हैं, मिलेंगे इंशाअल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक अल्लाह हाफिज।